हाय, इस वीडियो में हम समझेंगे chapter number two that is from hunting gathering to the growing food. तो जो अर्लीस्ट पीपल थे उन्होंने अपने लाइफ को किस तरह से ट्रांसफॉर्म किया, ठीक है, फ्रॉम हंटिंग से मतलब शिकार करके अपने फूड को पूरा करते थे और आगे चल के वो खुद अपने फूड को ग्रो करना शुरू कर दिया था उन्होंने। तो हमें पता है कि जो लोग इस सब कंटिनेंट में बहुत सालों से रहते थे, लगभग टू मिलियन ईयर आगो से, उन्हें हम हंटर गैदरर बोलते हैं। अब ये हंटर गैदर नाम इसलिए पड़ा इनका क्योंकि ये जो फूड कलेक्ट करते थे that is through the hunting. ये हंटिंग करते थे, शिकार करते थे वाइल्ड एनिमल का, और ये फिश को और बर्ड्स को पकड़ते थे। साथ ही साथ जो फॉरेस्ट में जो ट्री है उनके fruits, roots, nuts, seed, leave और स्टाक, या हम बोल सकते हैं एक को गैदर करके अपने फूड को पूरा करते थे। तो इसीलिए इनका नाम हंटर गैदरर पड़ा है, ठीक है। तो ये जो हंटर गैदरर थे ये एक जगह से दूसरी जगह पे मूव होते थे। तो ये क्यों एक्चुअली मूव होते थे? सबसे पहला रीज़न ये है कि अगर ये एक जगह पे रहते तो जो एक जगह का सारा का सारा रिसोर्स है, जैसे कि प्लांट्स हो गए या एनिमल्स है, ठीक है, वो उन्होंने पूरा खा लिया होता है, ठीक है। तो अभी वहाँ पे तो कुछ बचा है नहीं, तो फिर वो फूड की तलाश में वो क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह पे मूव होते थे। दूसरा कारण ये था कि ये जो एनिमल जैसे कि डियर हो गया या वाइल्ड कैटल हो गया, ये क्या होते थे, ये भी मूव होते थे for the searching of the grass और लीव, क्योंकि इनका ये फूड था। तो इन्हीं के शिकार के लिए जो हंटर्स थे, जो इनका शिकार करते थे डियर और कैटल, वाइल्ड कैटल का, तो इनके साथ साथ इनको भी मूव होना पड़ता था। तो ये दूसरा कारण है, ठीक है। तीसरा कारण क्या था? तीसरा कारण ये था कि जो प्लांट्स और ट्री थे, ठीक है, उनके जो फ्रूट्स थे वो क्या थे, सीजन के हिसाब से आते थे। तो इसीलिए, इसीलिए वो क्या होते थे, मूव होते थे सीजन के हिसाब से। एक सीजन में कहीं और रहेंगे, दूसरे सीजन में कहीं और रहेंगे, क्योंकि जो, जो फ्रूट्स आते थे प्लांट्स के ऊपर में वो सीजन के हिसाब से आते थे, इसीलिए वो भी मूव होते थे। फोर्थ रीज़न क्या था? फोर्थ रीज़न ये था कि जो प्लांट्स और एनिमल है उनके लिए वाटर सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो वाटर कहाँ पे मिलता है? लेक में मिलता है, स्ट्रीम्स में मिलता है, रिवर्स में मिलता है। तो कुछ रिवर्स और लेक ये क्या थी, पेरिनियल थी, मतलब थ्रू आउट द ईयर यहाँ पे पानी रहता था। लेकिन ऐसे भी कुछ रिवर थी जहाँ पे पानी नहीं आता था, ड्राई रहती थी, ठीक है। तो इसीलिए पानी के तलाश में भी लोग क्या कर रहे थे, मूव हो रहे थे एक जगह पे, एक जगह से दूसरी जगह पे।
ठीक है। तो how do you know about this people, तो हमें इन लोगों के बारे में कैसे पता चलता है? देखिए जो आर्कियोलॉजिस्ट होते थे वो क्या करते हैं, हंटर गैदर के बारे में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पता कर लिया था, क्योंकि ये जो हंटर गैदर थे इन्होंने क्या किया था, जब ये हंटिंग करते थे या कोई भी अलग-अलग इनका जो भी यूज़ होता था उसके लिए ये स्टोन का उपयोग करते थे, वुड का उपयोग करते थे, बोन्स का उपयोग करते थे। तो इनकी स्टडी करते हुए, क्योंकि ये जो स्टोन है, वुड है या बोन्स है, ये अभी भी सर्वाइव करते हैं, ठीक है। तो इनका, इनकी स्टडी करने के बाद ही आर्कियोलॉजिस्ट को इन हंटर गैदर के बारे में पता चला है, ठीक है। तो ये जो स्टोन एज अ टूल्स ये यूज कर रहे थे, ये किस लिए यूज कर रहे थे, टू कट द मीट, ठीक है, मांस को काटने के लिए या बोन्स, स्क्रैप या बार्क जो ट्री की छाल होती थी उसको काटने के लिए, ठीक है, या फ्रूट्स को चॉप करने के लिए, छीलने के लिए, रूट्स को भी छीलने के लिए ये पत्थर का यूज करते थे, ठीक है। साथ ही साथ एज अ हैंडलर वो बोन्स और वुड को भी यूज करते थे उस स्टोन के साथ में। साथ ही साथ वो एरो और स्पीयर्स का भी यूज करते थे हंटिंग के लिए। और ये जो टूल्स ये यूज करते थे वुड को चॉप करने के लिए, ठीक है, या हम बोल सकते फायर वुड के लिए, ये मतलब वुड को यूज करते थे फायर के लिए। तो इस तरह से ये अलग-अलग टूल्स को यूज करते थे हंटर गैदरर। तो इन्हीं की स्टडी करते हुए आर्कियोलॉजिस्ट को इन हंटर गैदरर के बारे में पता चलता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो स्टोन यूज किया जा रहा है ये किस लिए यूज किया जा रहा है, ये यूज किया जा रहा है for the digging the ground, ground को खोदने के लिए यूज किया जा रहा है। और इससे क्या कर रहे हैं, ग्राउंड को खोद के वो इरिटेबल जो रूट्स होते थे ट्री के, ठीक है, उसको वे निकालते थे। साथ ही साथ जो क्लॉथ को स्टिच करने के लिए भी जो एनिमल की जो स्किन होती थी उसको एज अ क्लॉथ ये यूज कर रहे थे, तो एज उसको स्टिच करने के लिए भी ये पत्थर का यूज करते थे, ठीक है। अब देखो, अब ये मैप टू देखो, ये मैप टू है जहाँ पे Palaeolithic, Neolithic, megalithic, early village और मॉडर्न सिटीज, ये सब के बारे में यहाँ पे मतलब ये कुछ साइट है जो कि आर्कियोलॉजिस्ट को पता चली है, ठीक है। अब all this places mark with the red triangle are sites, तो जो रेड ट्रायंगल से जो मार्क की गई, जैसे ये कुरनूल के हो गया, हुंसगी हो गया, ठीक है, या भीमबेटका हो गया, ये क्या है, पैलियोलिथिक साइट है। तो यहाँ पे आर्कियोलॉजिस्ट को इन हंटर गैदरर्स के बारे में पता चला है, ठीक है। साथ ही साथ कुछ ऐसे भी जगह है जैसे कि कुछ, अ, रिसोर्सेस ऑफ वाटर या रिवर लेक हो गया, इनके पास की कुछ साइट है। मेनली ये जो साइट होती थी ये यहाँ पे मतलब वाटर रिसोर्स या रिवर या लेक के पास ही मेनली हमें मिली है, क्योंकि हंटर गैदरर मेनली वाटर के तलाश में या वाटर जहाँ पे वाटर रहेगा वहीं पे वो अपने आप को मतलब वहाँ पे ये लोग रहते थे, ठीक है। जो स्टोन के टूल्स ये यूज़ करते थे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस थे उनके लिए, ठीक है। और ये अच्छे क्वालिटी के स्टोन यूज़ करते थे और ये वहाँ पे हमें मिले भी है। अब देखो कुछ कुछ रॉक पेंटिंग मिली है, जैसे कि यहाँ पे देखिए ये कुछ एनिमल है जिसके पीछे ये आदमी क्या कर रहा है, इसके पीछे दौड़ रहा है, ठीक है। तो इस टाइप की स्किल भी उनकी पेंटिंग स्किल से भी हमें पता चलता है। ये कहाँ पे मिला ये हमें, ये मिला है Madhya Pradesh and south of the Uttar Pradesh के, ठीक है, केव में हमें ये मिला है, ठीक है। जो भीमबेटका है ये कहाँ पे, ये एक्चुअली भीमबेटका में मिला है, इन प्रेजेंट मध्य प्रदेश में ये भीमबेटका, ये देखो ये है भीमबेटका, ये है मध्य प्रदेश में, मॉडर्न स्टेट मध्य प्रदेश में है। ये सबसे ओल्ड साइट है जहाँ पे क्या मिला है, रॉक शेल्टर मिला है, ठीक है। अब हम समझेंगे साइट क्या होता है। ये देखिए साइट क्या होता है, एक प्लेस होता है जहाँ पे हमें कुछ रिमेनिंग्स मिलते हैं। ये जो हंटर गैदरर्स थे इनके कुछ टूल्स मिले हमें, पॉट्स मिलते, बिल्डिंग्स मिलते, तो यहाँ यहाँ पे ये मिलते वहाँ वहाँ को हम साइट बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमें काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है क्योंकि ये हमें एक तो ज़मीन के अंदर मिलते या ज़मीन के ऊपर मिलते, समुंदर के ऊपर मिलते, कहीं पे भी मिल सकते, ठीक है। जो हंटर गैदरर्स थे उनके ये जो टूल्स है ये हमें कहीं पे भी मिल सकते हैं और जहाँ पे मिलते उसी को साइट बोला गया है। अब समझेंगे कि ये फायर के बारे में इन लोगों को पता था या नहीं। अभी हम सबसे पहले कुरनूल केव को समझेंगे मैप में। देखिए ये है कुरनूल केव, ठीक है, ये क्या है, कुरनूल केव है, ये भी पैलियोलिथिक साइट है। तो यहाँ पे जो है हमें कुछ एसेस मिले, तो इससे क्या पता चलता है, कुछ एसेस मिलने से हमें ये पता चलता है कि जो हंटर गैदर थे वो फैमिलियर थे इस फायर के बारे में। तो ये फायर किस लिए यूज़ कर रहे थे मेनली, वो ये यूज़ कर रहे थे as a source of light बोल सकते, या मीट को रोस्ट करने के लिए, या एनिमल को भगाने के लिए भी यूज़ कर सकते थे वो, ठीक है, इसलिए भी ये यूज़ कर रहे होंगे इस फायर को। अब ये जो नेम है, ठीक है, देखो पैलियोलिथिक, पैलियोलिथिक जो साइड है, पैलियो का मतलब क्या होता है, ओल्ड होता है, और लिथोस का मतलब क्या होता है, स्टोन होता है। तो ये जो पैलियोलिथिक, जो पैलियोलिथिक पीरियड है, ठीक है, ये है टू मिलियन ईयर एगो से लेके ट्वेल्व थाउजेंड ईयर एगो तक, ठीक है। इसके अंदर में पैलियोलिथिक को भी तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, लोअर, मिडल और अपर पैलियोलिथिक। और जो 99% जो ह्यूमन हिस्ट्री है वो हमें पैलियोलिथिक पीरियड में ही देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद जो है इन्वायरमेंट चेंज होता है ट्वेल्व थाउजेंड ईयर के बाद में, और मतलब ट्वेल्व थाउजेंड ईयर के बाद में मतलब आज से ट्वेल्व थाउज़ेंड ईयर के बाद में जो इन्वायरमेंट वो चेंज होते जाता है। और ये जो मेसोलिथिक है, जिसको मिडल स्टोन भी बोला जाता है, ठीक है, ये पीरियड होता, मतलब पैलियोलिथिक के बाद आता है मेसोलिथिक, जो कि ट्वेल्व थाउजेंड से लेके टेन थाउजेंड ईयर एगो तक, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्टोन मिलते हैं ये जनरली माइक्रोलिथ स्टोन होता है, मतलब काफ़ी छोटे स्टोन होते हैं। तो ये जो माइक्रोलिथ स्टोन है इन इनके इनके साथ हैंडल भी यूज किया गया है बोन्स का और वुड्स का। तो इसके बाद टेन थाउजेंड ईयर के बाद अब क्या आता है, नियोलिथिक पीरियड आता है। कि नियोलिथिक में हमें जो स्टोन का आकार और ज़्यादा छोटा देखने को मिलता है। इस तरह से पैलियोलिथिक जो कि two million two million year ago, मतलब लगभग 20 लाख साल पहले, 20 लाख साल एगो से लेके 12 ईयर एगो तक यह पैलियोलिथिक। पैलियोलिथिक में पैलियोलिथिक को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, लोअर, मिडल और अपर पैलियोलिथिक। उसके बाद आता है मेसोलिथिक, जो कि 12,000 से लेके twelve ten thousand year ago तक होता है ये पीरियड। और उसके बाद आता है नियोलिथिक, जो कि टेन थाउजेंड से लेके अब तक ये नियोलिथिक पीरियड होता है, ठीक है। अब समझेंगे कि जो ट्वेल्व थाउजेंड ईयर के बाद में जिस तरह से इन्वायरमेंट चेंज हुआ है, ठीक है, जिसके वजह से क्या हुआ, जिसके वजह से जो इन्वायरमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका है। गर्म होने के वजह से जो मतलब ये रिलेटिवली पहले ठंडा मौसम था, तो ट्वेल्व थाउजेंड ईयर के बाद में जो क्लाइमेट चेंज के वजह से काफ़ी ज़्यादा गर्म हो चुका इन्वायरमेंट, जिससे ग्रास लैंड डेवलप हो चुकी। अब ग्रास लैंड डेवलप हो चुकी तो इस ग्रास लैंड को खाने के लिए डियर हो गए, एंटीलोप हो गए, गोट हो गए, शीप हो गए, कैटल्स हो गए, ये एनिमल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगी। और ये एनिमल्स जो है मेनली सर्वाइव करती थी ये ग्रास के ऊपर। तो इनका ये जो एनिमल्स है इनके हंटिंग के लिए, ठीक है, इनको हंट करने के लिए बाकी के एनिमल इनको फॉलो कर रहे थे। मतलब एनिमल ही नहीं, साथ ही साथ जो मैन है इनके हंटिंग के लिए इनको फॉलो कर रहा था। तो इससे क्या पता चलता है लोगों को, इससे लोगों को इनके बारे में पता चलना लगा, इनका फूड हैबिट किस तरह से है, ठीक है, काफ़ी चीज़ें, क्योंकि लोग इनके हंटिंग के हंटिंग करने में लगे तो इसलिए इनके जो भी मतलब फूड हैबिट हो गया या जो भी इनके बारे में चीज़ें हो गई वो पता करना शुरू कर दिया है, ठीक है। फिशिंग एज अ फूड इस समय काफ़ी ज़्यादा प्रचलन में था। अब बात करेंगे हम किस तरह से फार्मिंग और हर्डिंग शुरू होता है। तो देखिए, This was the time when several grain bearing grasses, जैसे इस समय में क्या हुआ था, वीट हो गया, बार्ले हो गया, राइस हो गया, ये काफ़ी ज़्यादा ग्रो होना शुरू हो गया था, ठीक है। जो मैन और वीमेन थे या चिल्ड्रन थे वो ये सभी ग्रेन्स को कलेक्ट कर रहे थे और एज अ फूड यूज कर रहे थे, ठीक है, और इसको उगाए भी करते थे वो उस समय में, ठीक है। तो इस तरह से फार्मर एज अ फार्मर लोग पहचाना, मतलब खुद एज अ फार्मिंग करना शुरू कर दिए थे। तो साथ ही साथ जो लोग थे वो एनिमल्स के तरफ भी, जो टेल एनिमल्स थे उनके तरफ भी अट्रैक्ट हो गए, क्योंकि देखिए उनके लिए वो फूड रखते थे, ठीक है, उनके शेल्टर के लिए भी वो काफ़ी ज़्यादा ध्यान देने लग गए। जो एनिमल था, ठीक है, जो सबसे पहले लोगों ने उसको एज अ पालतू बनाया वो था वाइल्ड एंसेस्टर ऑफ डॉग। और साथ ही साथ उन्होंने अलग-अलग टाइप के एनिमल को भी पालना शुरू कर दिया, जैसे सीप हो गया, गोट हो गया, कैटल्स हो गया, इस टाइप से अलग-अलग एनिमल्स को पालना शुरू कर दिया। क्योंकि अभी देखो उन इनको, इनको अट्रैक्ट करने के लिए वो क्या करते थे, ग्रास को रखते थे, फिर ये ग्रास को देखते हुए वो एनिमल आते थे, फिर उनको अपने पास वो रखते थे। साथ ही साथ ये दूसरे एनिमल से भी इन सभी एनिमल को भी प्रोटेक्ट करते थे, ठीक है। बोट, ये जो गोट हो गया, कैटल्स हो गया, शीप हो गया, जो वाइल्ड एनिमल्स होते थे, ठीक है, इनके अटैक से भी इनको बचाया करते थे, ठीक है। अब देखो जो, जो एनिमल्स वाइल्ड एनिमल्स होता था उसके टीथ बड़े होते थे और जो पालतू एनिमल होता था उसके टीथ क्या है, छोटे होते। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है। अब हम समझेंगे a new way of life. If you plant a seed you will notice that it takes some time to grow. जब हम सीड को प्लांट करते हैं तो ये क्या है, कुछ टाइम लेता है, ठीक है। हो सकता है कुछ दिन ले, वीक ले, मंथ ले, या कुछ केसेस में ये ईयर भी ले सकता है। So when people began growing plants, जब अर्लीस्ट पीपल जो थे वो प्लांट्स को ग्रो करना शुरू किए, तो इसका मतलब क्या है, उनको एक समय में, मतलब एक प्लेस पे ज़्यादा समय उनको रहना पड़ा। तो क्यों रहना पड़ा, क्योंकि उस प्लांट्स को देखना भी है, उसमें वाटरिंग करना है, वेडिंग करना है उसका, साथ ही साथ जो एनिमल्स और बर्ड्स है उससे भी उनको बचाना है। तो till the grain ripen and then the grain had to be use carefully, ठीक है। तो जो ग्रेन को उन्होंने उगाया उसको केयरफुली यूज भी करना है। तो इसके लिए उस ग्रेन को स्टोर किया जाता था फूड के लिए और सीड के लिए भी। तो इसके लिए जो अर्लीस्ट पीपल थे वो क्या यूज़ कर रहे थे, मिट्टी के पॉट्स यूज़ कर रहे थे या बास्केट को बुनते थे। साथ ही साथ ग्राउंड के अंदर में वो डिग करके गड्ढा गड्ढा खोदते हुए उसके अंदर भी रख के रख, रखा करते थे उस ग्रेन को। इस तरह से जो लोग थे उन्होंने अपना नया जीवन जीना शुरू कर दिया था अलग तरीके से। अब बात करेंगे रियरिंग एनिमल्स की। देखिए एनिमल्स क्या होते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं नेचुरली।
ठीक है। Beside if they are looking after carefully they, अगर हम उस एनिमल को केयरफुली अगर देखेंगे तो वो हमें मिल्क भी देता है, साथ ही साथ वो एक इम्पोर्टेंट सोर्स है फूड का, मीट का भी, ठीक है, जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है। तो in other word animal that are reared can be use for the store as a food, हम उसको food as a food use कर सकते हैं, ठीक है। Finding out about the first farmer and the herders. देखिए अगर हमने मैप में देखा था ब्लू डॉट्स, ठीक है, तो ये जो डॉट्स है ना, ये जो मार्क है, ये क्या है, इन्होंने ये एक्चुअली आर्कियोलॉजिकल साइट है जहाँ पे ये एविडेंस मिले हैं कि जो अर्लीस्ट फार्मर और हर्डर्स थे वो मेनली वहाँ पे, मतलब इनके हमें, इनके हमें अवशेष मिलते हैं, ठीक है, जो कि मेनली कहाँ पे है, वो प्रेजेंट डे कश्मीर के अंदर में है, जो कि नॉर्थ वेस्ट में है और साउथ, साउथ ऑफ इंडिया है, ठीक है। यहाँ पे हमें जो फार्मर्स है, फर्स्ट फार्मर और हर्डर्स, इनके अवशेष मिलते हैं। To find out whether this site were settlement of farmers और हर्डर्स, साइंटिस्ट ने स्टडी किया इसके एविडेंस को, ठीक है, evidence of plants, animals bones और most of exciting find include, जैसे वहाँ पे हमें बर्न ग्रेन, ग्रेन्स मिले, मतलब जले हुए ग्रेन्स मिले हमें वहाँ पे, ठीक है। हो सकता है वो एक्सीडेंटली भी बर्न किए गए हो या किसी पर्पसफुली भी बर्न किए गए हो। तो साइंटिस्ट ने आइडेंटिफाई किया ये ग्रेन को, और, और so we know that number of crops were grown in the different part of the subcontinent, they can also be identify bones of different animals. तो हमें सब कॉन्टिनेंट के डिफरेंट पार्ट में ये जो क्रॉप्स है, ठीक है, ये इसके ग्रो होने के अवशेष मिलते हैं। साथ ही साथ हमें बोन्स के भी डिफरेंट एनिमल्स के बोन्स भी आइडेंटिफाई हुए, ठीक है। अब हम समझेंगे टुवर्ड अ सेटलमेंट। आर्कियोलॉजिस्ट ने फाउंड किया, ट्रेस किया हट्स को, साथ ही साथ हाउसेस को कुछ साइट में, जैसे कि बुरजाहुम हो गया, प्रेजेंट डे कश्मीर में है, जहाँ पे लोग क्या कर रहे थे, मतलब एक build a pit houses. Pit house क्या है, जमीन के अंदर, मतलब ग्राउंड के अंदर गड्ढा खोद के वहाँ पे वो रहते थे। उसके लिए उन्होंने स्टेप भी बनाए थे जो कि अंदर जाने के लिए यूज हो रहे थे। और this may be provide shelter in the cold weather. तो ये जो उन्होंने बीट हाउसेस बनाए थे, पीट हाउसेस, ये ठंडी के समय एज अ शेल्टर यूज किए जा रहे थे। Archaeologist have also found cooking, उनका कुकिंग हर्थ, ठीक है, बोथ इनसाइड और outside of the huts. We suggest that depending on the weather people Could cook food either indoor और आउटडोर। तो आर्कियोलॉजिस्ट ने फाइंड आउट किया कि इनसाइड और आउटसाइड उनको, मतलब इनसाइड और आउटसाइड ऑफ the huts, ठीक है, जो उनका पिट्स हाउस था इनके अंदर और बाहर में इनको चूल्हे मिले। तो इससे ये पता चलता है कि लोग वेदर के हिसाब से जो अपना फूड है उसको कुक किया करते थे। स्टोन टूल्स भी मिलते हैं, ठीक है, कुछ साइड में। So many of this are different from the earliest Palaeolithic tool, that is why this are called the Neolithic. तो ये जो टूल्स मिले हैं ये पैलियोलिथिक टूल से ये अलग है, तो इसीलिए इसको नियोलिथिक टूल्स बोला जाता है या नियोलिथिक बोला जाता है। इसके अंदर हम इंक्लूड कर सकते हैं पॉलिश जो टूल्स मिले जो कि एकदम फाइन कटिंग एज वाले टूल्स थे, ठीक है, तो इसीलिए इसको नियोलिथिक टूल्स भी बोल सकते हैं। Then हमें सेवरल थाउजेंड्स ईयर लेटर हमें ये सभी चीज़ें, मतलब जैसे ग्राइंडिंग के लिए जो, अ, मोर्टर्स और पेस्टल्स है ये मिले, ठीक है, आज भी हम इसको यूज़ करते हैं। तो इस तरह से हमें अलग-अलग टूल्स इस समय मतलब अलग-अलग साइड पे मिलते हैं। Many kind of the earthen pots have been found. These were sometime decorated and were used for the storing, storing things. People began using pots for cooking foods, especially जैसे राइस के, राइस के लिए, वीट के लिए, ठीक है, जेंटाइल्स के लिए ये पॉट्स यूज किए जाते थे इस टाइप से। अब हम क्लोजर लुक लेंगे मेहरगढ़ का। देखिए मेहरगढ़ साइट जो है ये लोकेटेड है फर्टाइल प्लेन में नियर बोलन पास, जो कि आज के समय में पाकिस्तान में, ठीक है, which was, which is one of the most important route into the Iran. Iran जाने के लिए ये एक सबसे इंपॉर्टेंट रूट था। Mehrgarh was probably one of the place where people learn to grow barley और wheat and rear sheep and goat for the first time in this area. तो इस एरिया में पहली बार लोगों ने बार्ले और वीट की खेती करना शुरू कर दिया था। साथ ही साथ ये शीप और गोट को भी पालना शुरू कर दिया था, ठीक है। It is one of the earliest village that we know about it. तो ये सबसे पुराना विलेज है जिसके बारे में हमें पता चलता है। This side, this side many animal bones were found. इस साइड से हमें काफ़ी ज़्यादा एनिमल्स के बोन्स हमें मिलते हैं। Bones of the wild animals such as जैसे डियर हो गया, पिग हो गया, ठीक है, बोन्स ऑफ द शीप हो गया, गोट हो गया, ये सभी के बोन्स हमें इस साइड में मिलते हैं, ठीक है। Other find of the Mehrgarh include, जैसे कि यहाँ पे हमें स्क्वायर और रेक्टेंगुलर हाउसेस दिखाई देते हैं, और या इस हाउसेस में, ठीक है, फोर और मोर कंपार्टमेंट थे, जिसमें से कुछ कंपार्टमेंट स्टोरेज के लिए भी यूज किए जाते थे।
देखिए, many people die, their relative and friends generally pay respect to them. तो रिस्पेक्ट अब किस तरह से पे करते थे? देखिए, जो बरियल होता था ना, उसके साथ कुछ अरेंजमेंट करके रख देते थे। क्या अरेंजमेंट करके रखते थे? उसके साथ मतलब उस डेथ पर्सन के साथ में गोट को रखे थे। इस टाइप के अवशेष हमें इस साइड से दिखाई देते। तो ऐसा माना जाता था कि मरने के बाद उसको ये जो गोट है एज अ फूड यूज किया जा सकता है उस व्यक्ति के लिए, उस डेथ पर्सन के लिए। मतलब ये जो डेथ पर्सन है वो एज अ मतलब ये गोट को एज अ फूड यूज करेगा, ठीक है, इस टाइप से बिलीफ रखा करते थे। तो इसके भी अवशेष हमें इस साइड से मिलते हैं। तो इस तरह से इस चैप्टर के अंदर में हमने क्या-क्या देखा। देखिए, इसमें हमने सबसे पहले कि किस तरह से जो हंटर गैदरर्स थे उन्होंने अपनी लाइफ को शुरू किया है, ठीक है, लगभग टू मिलियन ईयर एगो से। देन हमने ये देखा कि किस तरह से हमें इनके बारे में पता चलता है, आर्कियोलॉजिस्ट हमें क्या-क्या चीज़ें बताते इन, इन अर्लीस्ट पीपल के बारे में। हमने फिर मैप को समझा। उसके बाद हमने फायर के बारे में समझा, जो कुरनूल केव था वहाँ पे हमें एसेस मिलते फायर के, तो फायर अलग-अलग पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता था। फिर हमने मेनली जो अलग-अलग पीरियड है, जैसे कि पैलियोलिथिक पीरियड हो गया जिसमें तीन पार्ट आते हैं, लोअर, मिडल और अपर। देन हमने मेसोलिथिक साइड के ब-, मतलब मेसोलिथिक पीरियड के बारे में जाना, जो कि लगभग ट्वेल्व थाउजेंड से लेके टेन थाउजेंड तक था। फिर टेन थाउजेंड के बाद में नियोलिथिक। उसके बाद हमने किस तरह से चेंज हुआ इन्वायरमेंट आफ्टर द मतलब ट्वेल्व थाउजेंड ईयर एगो से किस तरह से इन्वायरमेंट चेंज होता है। फिर जो अलग-अलग टाइप के एनिमल्स है उनकी संख्या बढ़ जाती है। उसके बाद हमने फार्मिंग और हर्डिंग के बारे में समझा। फिर लोग किस तरह से अपने लाइफ को नए तरीके से जीना शुरू कर देते फार्मिंग के जरिए। फिर एनिमल्स को यूज करना शुरू कर देते हो, ठीक है, एज अ फूड। फिर इस तरह से हमने अलग-अलग उनके लाइफ के बारे में देखा कि वो लास्ट में आके जो क्रॉप्स है उसको ग्रो करना शुरू कर देते और वो सेटलमेंट का अपना रास्ता ढूंढ लेते। फिर एट लास्ट हमने मेहरगढ़ साइड का एक क्लोजर लुक देखा, ठीक है। इस तरह से हमने इस चैप्टर को कम्प्लीटली कवर किया। So that's all for this video. Thank you, bye bye.